वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन पे क्लिक कर ले ताकि आपको फ्यूचर में आने वाली सारी टेकनिकल वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप देख सके से पहले हमारी इन वीडियो को है लोगाइस तो कैसे हैं आप सब आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा ख़तरनाक होने वाली है क्योंकि दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं वटसप का नियू अब डेट जो की नियू अपडेट वदसप लॉंच करने वाला है कुछ दिनों म क्योंकि मैं वेटर वर वेटर टेस्टर हूं इसलिए मेरे पास यह निव अपडेट सबसे पहले आ चुकिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर मैं अपने वर्ट सेप को अपडेट कर रहा हूं और जैसा कि आप पड़ पा रहे होंगे करो है वट्स new if you are group admin you can now remove admin rights from other participant और यहां पर आप ग्रूप admin है तो आप राइट हैं रिमूब कर सकते हैं कि कौन गृप का जो image होता है उसे उसे चेंज कर सकता है या मरलब कुछ भी स्टेटस होगेरा कुछ भी चेंज करने का राइट स्क्रिस क्रिस को हैं यह सब कुछ हाप कर सकते हैं तो यह सब कैसे करना है यह इंस्टोल होने के बाद मैं हम सब को सबसे पहले यहां पर इंट्रॉल हो गया है तो इसे ओपन कर लिए तो यहां पर मैं अपना गूप कर लेता हूँ आए यह तो मैं यहां प्रीमॉप कर ना चाहो तो यहां से भी रिमूब कर कि आधे में यहां नीचे को इस ग्रूप से ऑन में देखा रहे हैं उसको मैं डिसमिस ऐजा एडमी一个 करता हूं यह ग्रूप एडमीन डिसमिस गाएगा इंड में वो ग्रूप में दो रहेगा बट इसके रिमूव तो एक अपड़ेट यह है और तोसमा इसमिस नहीं करना तो इसे मैं दूबारा admin मना देता हूँ उसके बाद आप सेकन्ड चीज वो कर सकते हैं कि आप किस-किस को rights देना चाहते हैं और किस-किस को नहीं rights देना चाहते हैं तो यह सब भी कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ तो back वेक हो जाएंगे तो back होने के बाद आपके पास जो आप देख पा रहे हैं right hand upper corner पर आपको three dots मिलेंगे उसके उपर click करना है जैसे ही आप click करेंगे click करने के बाद आपको group info का एक option मिलेगा first number पर उसके उपर आपको click करना है जैसे ही आप उसके उपर click करेंगे click करने के बाद आपको एक group settings मिलेगी जैसे कि आप देख वारे हैं पर group settings का option है तो group settings पर click करेंगे group settings पर click करने के बाद आपको एक added group info का option मिल रहा है first number पर ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर आपसे पुछा जाएगा added group info choose who can change this group's subject icon and description means आपसे पुछा जाएगा कि आप इसमें किस-किस को rights देना चाहते हैं जो आपकी groups का subject या icon या description change कर सकता है तो यहाँ पर मैं अगर चाहूं तो all participants दे सकता हूं otherwise only admin दूँगा तो मैं यहाँ पर only admins कर देता हूं ठीक है तो इस हिसाब से आप अपने हिसाब से जिसको भी rights देना चाहते हैं उसको rights दे सकते हैं ठीक है अगर मैं बात करूँ added group admins की तो यहां पर मैं अगर किसी और को admin बनाना चाहता हूं तो इसको भी बना सकता हूं या remove करना चाहता तो उसको remove भी कर सकता हूं तो यह भी एक new option आया है तो यह new update आने वाले कुछ दिनों में आपको यह update देखने को मिल जाएगा whatsapp के अंदर यहाँ पर देख पा रहे हैं तो यह new update है जो मैंने आपको सबसे पहले दी है तो दोस्त अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो like और subscribe करना बिल्कुल ना बुले और ज्यादा ज्यादा इस वीडियो को share करें तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ